चहिंद्वर नमस्कार साथियों डिवत्मोंट UPSC के इस अती महत्तोपूर्ण कारियकरम ऐसे संसोधित संपादिक की विश्यशन के आज के यानि 25 मई 2021 के एक महत्र सत्र में मैं दुरू जानी अब सभी महत्तोपूर्ण के इस चात्रवमनी दर्सकों का अर्दिक स्वागित करता हूँ आज एक ही लेक के ओपर बात करनी है जो महत्तोपूर्ण है साथी मैं एक प्रकार से कैसे भारत को यह दूसरी लहर से लड़ना चाहिए कैसे तिस निपटने की जो की नाम अतरब केवल भारत का ही प्रस्न है मगर पूरे विश्व का प्रस्न है मगर फिर भी कुछ है कमियों के वज़े से भारत के उपर इसका प्रभाह जो है वो बहुत ही आप कहली जी कि बहुत ही खराब रूप से देख रहा है और जैसे हमारा एल्थी झाल अधरन क्यों नागरी है नागरी का बूगत रहा है चाहे वो दिली की परिस्तिती हो जाहे वो मुंपै की वो पुने हो नाकपूर ऌगजरत का अंदाबाद हो कोई भी बड़ा सहर जो है वो इस दूसरी लहर के सामने टिका नहीं और पर सारे सहरों में जो स्वास्तिया है उसमें जो लूपोल्स है आज हमरे सामने आ रहा है यह दूसरी महा मरत है हमने देखा पिछले दिनों में का आशीजन की कमी से काफी लोगों की मृत्य होzeitig है कैसे दवा या टाइन पोल ना मिलने से काफी लोगों की मृत्य हो रही है केवल ट्रीटमेंट ही ना मिलने से केवल डेड ना मिलने से काफी लोगों ने अपनी जान गुमाई है तो यहां यह सारी चीज़े जो है वे एक प्रकार से प्रसाशन के लिए एक प्रस्न है प्रसाशन की जो काबिल यह थे प्रसाशन की जो करमठता है उसके उपर एक सवाल ह यहां लेखक ने बहुत ही अच्छा अभियस दिया है कहा है कि सेकंड लेएर जो है वो कैसे भारत को प्रभावित किया कैसे पहली लेएर से सेकंड लेएर अलग थी बिन्न थी वहीं इस लेएर को अगर हमें हराना है तो कौन सी रणनीती अपनानी चाहिए इसका भी सिक्र यह कि वह चोने इसक वेश्विक महामरी का यानि की पैंडेमिक की परिभासा में इसर रख दिया था तो वहां से अगर देखे तो काफी देश है चाहे वो लेटीन अमेरिकन कंट्रीज हो चाहे वो सब सहरन कंट्रीज हो चाहे वो साथ एशिया में भारत जेसर देश हो जहाँ यहां महामरी और दिन प्रते दिन और विकराट बन रही है और प्रशाशन जो है वो लाचार है वो मजबूर है मत्र और मत्र प्रशाशन सरकार लोगों को मरते देख रही है लोगों को ओक्सिजन के लिए रेमेड़ सेवीर के लिए या प्लाजमा के लिए जो है दर-दर ठोक लोकर एखाते देख रहे हैं अन्य था और कुछ नहीं कर सकता तो यहां सारी चीजों को देखना है कैसे आर्थिक रूप से यहां दूसरी लेर ने भारत की कमर के उपर वार किया है भारत की कमर तोड़ी है वो भी यहां लेखक में अच्छी तरीके से रखा है काफी अधर लि एक डिजिटल रेप्लिका का फॉर्म में है दा सेकंडर चलेंज और इस महेंदर देव डिरेक्टर इंदीरा गंधी इस्टिटीट ऑफ डेवलोपमेंटल रिसर्च नवी दिल्ली और इनके द्वारा बहुती अच्छा अमरे सामने यह लेक रखा गया है और यहां जो बाते उन्होंने जो उजागर की है वो धरसल अमरे लिए थोड़ी महत्तूपूरा है प्लस आज का लेक अपने आप में एक अमरा रेडिमेड बुख्य परिक्सा का जवाब है बहुती अच्छा संसो दिन भी है साथी में यहां रणनेतिक बात भी हुई है कि किन-किन भुदों के साथ सरकार को लड़ना चाहिए आगे बढ़ना चाहिए ताकि ना केवल दूसरी लहर से रक्षन मिल सके मगर तीसरी लहर को भी कम से कम घातक बनाया जाए या उससे ज्यादे से ज्यादा सरक्षन लोगों को नागरिकों को मिल पाए तो यह इसकी डिजिटल रेप लिगा है आम तोरब है यहां सेशन में हम लोग तीन चरणों में पूरी बात को समझते हैं पूरी चीज को समझते हैं अधार को तपासते हैं कि लेखक ने कौन से आधार पर यह लेख लिखा है दूसरे चरण में यानि कि महत्तोपण बातों में हम लोग देखते हैं कि कौन कौन सी य परिभार्सा है जो की लेख़क करते हैं आम तोर पर एडिटरिल कोलम्स में ठीक है तो उन सारी चीजों को अम लोग यहां रखते हैं और तीसरे में अगर लेख हमारी परिक्ष्याद्रिश्टी से परिपून ना हो तो उसे पूर्ण करने के लिए उसे समपून बिढनने के ल बात करें तो बहुत ही अच्छा लेख है अपने अपने संसुधन है तो इसलिए दो ही चरणों में आज की बात होगी सबसे प्रथम लेख का निसकर्स और बाद में उसमें दी हुई कुछ महत्तपून बात है कुछ रणनेतिक बात है जो की हमरी सरकारों को लागू करनी चा होगे और तीसरी लेर के सामने ज्यादा ताकत से लड़ पाएंगे तो शुरू करेंगे लेकर निसकर्सी अगर बात करें तो काफी साथ संसुधन जिसमन आपको बताया कि काफी साथ संसुधनों को लेकर यहां लेखक ने अमरे समने अपना कुछ अपनी कुछ राई जो है को रखी है और उन राई में लख कहते हैं कि दूसरी वेव ने भारत में असमनता को बढ़ा दिया ऐसा नहीं है कि कोविड मात्र ही इसका कारण है मगर असमनता थी ही पहले से ही थी पूरूव कोरोना के भारत में भी थी मगर इसको जो है गहरा बिनाने का काम इसको तीवर बनाने का काम यहां कोरोना ने किया है yani कि कोविड मैंटीन ने किया है थीक है तो यह यहां अम लोग निसख्र्स में देख सकते हैं साथी में अगर भालों की बात करें तो काफी सरे अहवाल याले आधर ने अपने आधार रूप लिए हैं जयसे हमने काफी चरणों में वर्किंग इंडिया 2020 उसके बाद CMIE यानि कि सेंटर ओफ मॉनिटरिंग इंडियन एकोनॉमी इनके भी कुछ आंकड़े है जो की लखक ने अधार बनाए है साथ ही में RBA का बुलेटिन तो इतियादी चीजों के साथ यहां लेखक ने हमरे सामने कुछ बाते रखी है अपना पक्स रखा है और आज भारत की जो वास्तविक परिस्थिती है उससे हमें वाकिफ करवाया है साथ ही में कैसे इस लहर से बचा जाए कैसे तिसरी लहर से भी बचा जाए उसक प्रशाशन को लड़ना चाहिए ताकि इसी महामरियों का प्रभाव हम लोग कम से कम कर सके तो यह बात रही निशकर्स की अब अगर महत्तोपुन बातों में देखे तो काफी सारी बाते हैं सबसे पहले तो समझना है कि दूसरी लेर और पहली लेर में भिन्नता किया है एक ह इसे लिए तब जो संक्रमन था वो कम था तब health infrastructure crisis नहीं हुए था क्राइसिस नहीं हुए था क्योंकि संक्रमन कम था कम से कम लोगों को अस्पताल की जरूरत पढ़ रही थी कम से कम लोगों को oxygen की जरूरत पढ़ रही थी मगर दूसरी वेव में lockdown जो है वो थोड़ा सा liberal था या state wise था partial था तो यहां संक्रमन की गती पती तेज हो गई संक्रमन की गती तेज होने से वो जो पुरा दबाव है वो दबाव health infrastructure के उपर आया और इसी करकरण health infrastructure यहां crash हो गया तो यहां सबसे प्रथम first wave lockdown second wave no lockdown as such as it was in the first wave फिर अगर पहली लेयर की बात करें तो यहां economy के उपर बहुत ही प्रतिकुल अशर हुई थी पहले lockdown की क्योंकि संपुन रूप से जो आर्थिक परूरूरूत्ती थी संपुन रूप से वो बाधित थी बंध थी तो यहां economy crash होई मगर यहां economy में इतना कोई फर्क देखने को नहीं मिल रहा है फिल्हाल मगर आगे जाकल आगे जाकराई मिन यहां आकड़े थोड़े चेंज भी हो सकते है तो यह इसका दूसरा तफावत है यहां बड़ी तो नहीं है मगर फर्स्ट वेव की जितनी contract भी नहीं हुए क्योंकि स्टेट वाइज लोगडाउन था कुछ स्टेट में था कुछ स्टेट के कुछ हिस्सों में था अर्थिक प्रवरुति जो है वो सामनिय तहर चलती रही थी पूरे भारत में तो यहां economy के उपर भी कुछ ज्यादा असर नहीं हुई ऐसा लगता है अग जो मुख्य बिनता है दुनों वेव में वो यह है कि पहली वेव जो है वो लोगडाउन होने के कारण मत्र सहरों में ही थी सहरों में ही और क्यूंकि सहरों में जो health infrastructure है वो अच्छा होता है health care services अच्छी मिलती है अच्छी गुनवत्ता पूर्ण होती है तो यहां मत्र और मत्र सहरों में थे तो पहले लेयर में जो संक्रमन था उसे manage करना आसान था उसे regulate करना उसे treat करना आसान था मगर अब दूसरे वेव में लोकडाउन liberal होने के कारण moments of people बड़े सहर में जो कोई रहने वाले लोग है अगर वहाँ कोरोना आ गया है उनके सहर में suppose कोई भी एक family है कोई भी एक household है वो अपना गाउं छोड़कर migrate कर गया किसी भी urban area में अब वहाँ urban area में लगब लगब लोगडाउन जैसी परिस्थिती है तो वो कुटम जो है वो अब वापिस अपने गाउं आएगा कि एक बार नॉर्मल से ग्रामिन भारत में भी बढ़ गया है यह अपने आप में बहुत ही गंबिर बात है ग्रामिन भारत और क्यूंकि ग्रामिन भारत में जैसे सहरी भारत में health infrastructure relatively अच्छा होता है वैसे ही ग्रामिन भारत में यहां पूर होता है यहां कोई ऐसी सुईधा है देखने को नहीं इंफ्रा और अगर सेंसर्स का अकड़े देखे तो हमें भलून पड़ेगा कि पॉपुलेशन जो होती है भारत की वह अधिकान से पॉपुलेशन तो ग्रामिन भारत में ही रहती है अर्बन एरियार्स में यानि कि सहरी विस्तर में तो मातर और मातर 30% दी लोग रेते हैं य अगर यहाँ गाओं में एक बर संकरमिल शुड़ू हो गया तो वहाँ तो में और अधिकशन भी नहीं है अधिक और एक्विपमेंट्स भी नहीं है पूरा जो क्शत्र है वो पूर है तो वहाँ तो परिस्तिति और गंबीर होगी और हो सकता है कि पहली लेयर से भी दूसरी लेयर गंबिर हो ग्रामेड भारत में और तीसरी लेयर भी इसमें शुरू हो जाए तो ये बात है साथी में जैसे मैं मालूम है कि हमारे प्रदान मंतरी नरंदर मोदी जी ने एक महत्तो कांग से सारवजनिक की थी और कहा था कि भारत को 5 ट्रिलियन एकोनोमी बनाना है 2027 तक पहले 25 की बात थी मगर फिर ऐसा विगना गये तो अब 2027 की बात है तो यहां आज के दिन कोरोना प्रश्चात के इस माहुल में ऐसा लग रहा है कि अगर भारत 2027 तक 5 ट्रिलियन डॉलर एकोनोमी बनना चाहता है इंडिया 5 ट्रिलियन डॉलर एकोनोमी बनना चाहता है 2027 तक तो भारत को तो भारत को 12 फिस्दी की गती से 12 फिस्दी वरुद्धी की गती से आगे बढ़ना होगा अगले 5 वर्सों तक अब जाके हम लोग यह हमारा जो उद्देशी है वो फुल्फिल कर पाएंगे अन्य था आज कोरोना की वज़े से सारे विश्व की जो जो अर्थतंतर की जो गड़ी थी वो अपनी पट्री से उतर गई है इंक्लूडिंग हिंडिया भारत भी उससे बाकत नहीं है कोई अप 20 से 2022 तक के जो वित्वर्स है यानि कि फिनांसियल यर्स उसमें भारत की जो वृद्दी है वो लगबग लगबग शुनिय रही लगबग लगबग शुनिय रही नेगेटिव ग्रोथ भी नहीं किया मगर पोजिटिव जो ग्रोथ होना चाहिए वो भी नहीं हुआ लगबग इसे पूर्ण करने के लिए हमें 12 फिस्दी की गती से लगबग लगबग अगले 500 वर्सों तक आगे बढ़ना है तब जाके हमरा 5 ट्रिलियन डॉलर एकोनोमी का उदेश्य जो है वो हम लोग भरपाई कर पाएंगे वहां तक पहुँच पाएंगे तो यह रही कुछ तथ्य मुख्यकारण कोविड नहीं है मगर असमानता में वृद्धी का मुख्यकारण जरूर कोविड है यह डिफ्रेंस में समझना है असमानता है असमानता पहले सही थी मगर अगर किसी ने इसमें वृद्धी की है तो वह वृद्धी की है कोविड ने और यह बात State of Working India Report 2020 में सिद्ध हुई है जो कि अजिम प्रमजी उनिवर्सिटी के द्वारा यह सर्वे सेट्शन करा गया था और इसका जिक्र हमने लगबग लगबग चौथी बार किया है हमारे इस संसोधीर संपादर के विस्वेशन के सत्रों में तो आप समझ सकते हो कि यह कितना महत्तोपोना अहवाल है और इसमें जो अब्जिर्वेशन की है जो निरिक्षन की है वो कितने महत्तोपोना है इस रिपर्ट के द्वारा कहा गया है कि लगबग लगबग 230 मिलियन लोग गरीबी रेखा के नीचे चले जाएंगे यानि की 230 मिलियन ज्यादा लोग गरीबी की परिभास में आ जाएंगे यानि की गरीबी बढ़ेगी 230 मिलियन यानि की 23 करोर करोर स stove पांचव테ंवा हिससे हमरी कुल जन्संक्यय का मरी कुल अबा दिक पांचवा हिस्सा कहा जाता है कि वह गरीब ही में मजबूरन उसे जना ही होगा क्योंकि जो वियावसाई थे वह बंद हो गए हैं जो अंत वो बंद इंडियन एकोनोमी ने भी कुछ डेटा जारी किया है और उसमें भी उन्होंने बहुती चिंतव यक्त किये कहा है दो चीज़े बताई है दो अब्जर्वेशन बताई है सबसे प्रथम सबसे प्रथम डिक्लाइन इन इंकम और दूसरा राइज इन अन एंप्लियमेंट डिक्लाइन इन इंकम राइज इन अन इंप्लियमेंट यह दो प्रतिकुल असर है जो की कोरोना की दूसरी लहर के कारण भारत के अर्थतंत्र ने भारत के नागरिकों ने देखी है और इन ही के द्वारा जो एक डेटा प्रदर्शित हुआ है जो लगबग लगबग 16 मई 2021 का था उसके द्वारा कहा गया है कि अनेंप्लियमेंट जो होगी वो 14.47 परसंट तक बढ़ गई और साथी में 26 फिजदी कुटूंबो ने ऐसा रिपोट दिया है कि उनकी आई जो है वो कम हो गई या तो सुनिया हो गई 56 परसंट ओफ आउसोल्ड्स फिफ्टी सिक्स परसंट ओफ आउसोल्ड्स रिपोर्टेड डिकरीजिन इंकम दीटू कोविड दीटू लोगडाउन दीटू मेजर्स तू टैकल कोविड ठीक है तो कहने का तत्पर यह है कि भारत में दो प्रकर के समाज है एक समाज ऐसा है कि जिनको कोई फरक नहीं पड़ा है और एक समाज ऐसा है जिनका सब कुछ चला गया इंक्लूडिंग दर लाइवलिवूड्स इंकम और वे आज बिरोजगर हो गई है जिसकी प्रतिकुल असर भारत के अर्थतंत्रव के उपर दिखनी ही दिखनी है और इस फिर यह बात रही दो रिपोट्स की टीसरा है अरिबृटिं जो कि समय के रेगूलर इंटरवलों में प्रण्दरशित होता रहता है जिसमें अरिभी यई अपनी तरह से पूरी इंडियन इकोनॉमी को मॉनिटर करती है इंडियन में एकोनॉमी की जुदसा है उसको मुनिट कहता है कि it will be u-shaped, यानि कि यहां से जो employment है वो कम होती गई, unemployment बढ़ती गई, बढ़ती गई, बढ़ती गई, यानि कि इतना लोगों ने अपनी नोकरी खोई, फिर यहां से this is the pick, यहां pick है जैसे number of cases में ऐसा उल्टा u बनता है, यहां pick कहते है, तो यहां जब unemployment की बात आती है यहां सिधा u बनता है, यहां pick है, यह well कहते है, सबसे गहरी जो है गहरा बिंदू इस पूरे कौव का, फिर यहां से फिर से job employment सब कुछ रिष्टोर होंगे, फिर से पूर्वस्थिती पात सकेंगे, ऐसा अनुमान है, तो यहां RBA कहती है, कि यह u-shape में जो सबसे ज्यादा अगर जिनको दिक्कत है, जो प्रभावित हुए है, वो है blue collar jobs वाले, blue collar jobs, यानि कि काफी सारे जो है लोग इसमें include होते है, जैसे daily wages worker हो, अनसमी workers हो, मगने रेगा के workers हो, ठीक है, geek economy वाले हो, यह सारे लोग यहां include होते हैं, और सबसे ज्यादा अगर कोई समून है, इसका प्रभाव देखा है, दूसरी लेहर का, ख्राव प्रभाव या प्रतिकुल प्रभाव, तो वो है blue collar jobs वाले, यानि कि छोटे करमचारी, छ लेगरेंट से, जैसे मैं आप को बता है, इन सरी चीजों का, इन सरे वर्गों का समवेशन होता है, उनसे blue collar economy बनती है, तो यह लोग आज सबसे अधिक परिशान है, सबसे अधिक इनको घाटा हुआ है, तो यही बात है, जो मैं देखनी थी, लेकत में तीन चरणों में, I mean इन सर्वे या तीन संसोजनों का आधार लेकर हमें बताने का प्रयास किये कि भारत में inequality बढ़ रही है, ग्रोथ वृद्धी कम हो रही है, तो यहां सरकार को दो चीजों को address करना है, दो समस्याओ को address करना है, खट्टी हुई वृद्धी को बचाना है, उससे फिर से बढ़ की यहां चाहिए रण दिती होनी चाहिए, अब यह रण दिती क्यास होनी चाहिए, इसके लिए यहां लिए लेखक नंत है, तीन स्टरी यह एक दिर्ग का लिए रण दिती है, यानि की थ्री लिएर ऴृड प्रोलोंजden स््ट्रेटेजी, जोकि हमें बताएगी की सरकार ऐस जैसे करेंगी तो हमें फाइदा हो सकता है और इस पूरी स्ट्रेजी को आपके समय रखने के लिए मैंने समझेंगे इसका अधियन करेंगे यह तीन बिंदु है जो की लखक नमर सामने रखेंगे तीन स्तरी अध्रिकालिन रणनी थी थी लेयर्ड प्रोलोंजे स्ट्रेजी फर गोवर्मेंट टेकल कोवीड या टू टेकल सेकेंड वेव ओफ कोवीड देखेंगे सबसब्रथम करियम करियकरम आम स्वरी अक्रम करान जो आज बहुत ही मंद गती से हमारा जो इनक्यूलेशन करीकरम चल रहा है वो यहां लेखक कहते है कि इसे कई गुना ज्यादा तीजी से में करना होगा कई गुना ज्यादा इसके लिए सरकारों को अगर घर-घर जाकर टिका करना करना तो भी बहतर है मगर हमें बहुत ही तेजी से हमारे अधिकांस जनसंख्या को टिका लगा नहीं होगा तब जाके हर्ड इम्म्यूनिटी हम लोग एचिव एटेंग कर पाएंगे हर्ड इम्म्यूनिटी यानि कि सतर एसी फिस्दी लोगों का या तो टिका करना हो गया हो या उनको इंफेक्शन लग गया हो तो वहां से हर्ड इम्म्यूनिटी डेवलोप होती है तो यहां लेखक ने सरकार को बताया कि अन्य देशों से आपको प्रैना लेनी चाहिए चाहे इस्राइल है चाहे यूएस है जिन्होंने प्रती सोव्यक्ती सबसे ज्यादा टिका करना कर दिया है पचासी लोगों का तो यहां वहां हर्ड इम्म्यूनिटी अब दिरे दिरे आ जाएगी मगर यहां आज मत्र मत्र हाल तक 20 करोर डोज ही इनकिलेट हुए है और उनमें से अगर फुली डबल डोज सिल्डेड लोगों की बात करें तो वह एक या 1.5 प्रतिशत ही है म तो यहां गतिकों में बहुती तेजी से चलाना होगा और अनिये देशों से प्रेणा लेनी होगी जिनका नाम में यहां लिख रहा हूँ इसराइल यूएस ये दो मुख्य है इसमें जिनसे हम लोग वेक्शिनेशन करेकरम की प्रेणा नीशन देल ले सकते है प्लस कैपिटल इंवेस्टमेंट इन हेल्थ इंफ्रा बहुती आज की समय का गंबिर मुद्दा है बहुती मत्तोपूर्ण है क्योंकि हमने पहले ही देखा कि अंडर्स्टेटड है ठीक है तो आज की मांग सरकार जो है वो अपना बजट एलोकेशन हेल्थ इंफ्राश्रक्चर में ज्यादा से ज्यादा करें वही आज की मांग है वही आज का जो है एजंडा है ऐसा यहां लेखक कहते है और इसी चरण में काफी सरी चीजों का जिक्र किया जैसे रूरल इंफ्र स्रक्ट्टर को अच्छा बनाना नंबर ऑफ डॉक्टर्स बढ़ने चाहिए नंबर ऑफ मेडिकल ट्रेक्टिशन जो है वोगने चाहिए प्रति दर्दी प्रती टैन थाउजन पेशेंस बढ़ने चाहिए नंबर आफ बेड़ अखिजन सप्लाई ठीक है तो यह सारी चीजों के लिए capital expenditure चाहिए और यह capital expenditure के लिए budget allocation चाहिए budget allocation and we all know कि हम लोग कितने poor है health infrastructure में budget allocate करने के लिए एक बार allocate हो भी गया तो भी हम लोग उसे fulfill नहीं कर पाते हैं हम लोग उसे utilize नहीं कर पाते हैं तो यह सारी चीजों का में ध्यान रखना है और capital infrastructure के उपर बाहर देना है ताकि health infra capital investment के उपर ध्यान देना है ताकि health infrastructure सुधर है और हमारी ऐसे संक्रमनों से ऐसी महमारियों से रक्षा हो सके यह दूसरा चरण था अब तिसरा मुद्दा है वो है need for the safety net including cash transfer safety net एक प्रकार से जब ऐसी आपतकलिन परिस्तिती होती है तो यह सरकार की एक नेतिक जिम्मदारी बनती है कि सरकार अपने नागरिकों को बचाए अपने नागरिकों को जो प्रशानी हो रही है वो प्रशानी दूर करे यह प्रशानी सबसे बड़ी है लोगों की जो नोकरियां है वो छुट गई है लोगों की आई कम हो गई है zero हो गई है लोगों के पास खाने के लिए पैसे नहीं है ठीक है तो यह सारी चीजे है लोगों के पास treatment के लिए medical treatment के लिए भी पैसे नहीं है तो यहां इन सरी चीजों को टेकल करने के लिए यहां सरकारों को safety net measures लेने चाहिए जिसमें एक सबसे बड़ा है cash transfer और इसका सबसे बड़ा example है USA, USA प्रथम लेहर में ही जब पहली लेहर वहां चल रही थी पूरे भारत में पूरे विश्व में चल रही थी इंकूडिंग भारत मगर भारत में lockdown चल गया था तो अम लोग तब थोड़े जो है थोड़े फोर्चिनेट थे कि तब health infrastructure crisis ना हुआ और वो हुआ दूसरे लेहर में तो जब पहली लेहर चल रही थी और economic stimulus जब अमेरिकन गवर्मेंट ने सरुजनिक किया तो वह stimulus में प्रती व्यक्ति को 12-1300 रूपए दिये थे ठीक है वहां डॉलर के rate में दिये थे मगर इतने पैसे दिये थे ताकि लोग जो है अपने घर से बारना निकले जिनके पास पैसे नहीं है वह खापी सके उनके खाने पिने के लिए the key नहीं है तो उन्होंने cash transfer की है क्से क्रोड में जहने बचे तो यहां सरकार भारती सरकार को भी ये बात त्यान में रखनी चाहिए क्योंकि यहां लोगो को जीवन और रोजगरी के बीच में लड़ना पड़ रहा है आज ये क्योंकि घर में रहकर जो है कोई बाहर सखाना नहीं लाकर दीने वला है तो मेंटेटरीली जो कुटूम में जो कमाने वला है उसे बाहर निकल पड़ेगा और वो निकलता है संक्रमन होता है संक्रमन के मामले बढ़ते हैं बृत्ति वे बढ़ती है तो यहां यूएससम लोग एक यहां सिख ले सकते हैं दूसरी बात करें तो यहां मगने रगा इसका व्याप में बढ़ना चाहिए जो रूरल एलियर में एपकंट गर新टी देती है उसका व्याप में बढ़ना चाहिए देच सो दिन सर्दव दीन करें आच ऐए महिलाओं का समावेशन होना चाहिए पिर अर्बं एपकंट Employment Scheme का भी व्याप बढ़ना चाहिए तब जाके इस समस्या को हम लोग address कर सकते हैं बहुत ही अच्छी तरीके से address कर सकते हैं तो यह तीन स्तरिय नीती थी जो कि सरकार को यहां लागू करनी चाहिए तो आगे चलकर तीसरी लेहर में हम लोग कुछ अच्छा प्रदेशन कर पाए संकरमन को कम कर सके मुर्तियों को कम कर सके और health infrastructure crash को रोक सके साथ ही में RBA का बुलेटीन यहां एक और बात अबज़ो करता है कि दूसरी जो लेहर है उसका सबसे बड़ा नुकसान demand में गिरावट है यानि कि मांग में गिरावट है supply को कुछ ज्यादा यहां जो है affection नहीं हुआ है ज्यादा प्रभावित नहीं हुई है मगर यहां जो कुछ कोई प्रभावित हुआ है तो वह मांग और ऐसा कहा जा रहा है कि जब नुर्मल सी आ जाएगी रोजगार खुल जाएंगे सब लोग फिर से वापिस काम पर जा पाएंगे तो दीरे दीरे मांग जो है वह फिर से का जवाब ही था जिसमें कैसे भारत करते दंत्रा प्रभावित हुआ उसकी भी बात की गई उसके तत्वों की कुछ एक अहवालों का अधर लेके कुछ एक सर्वेक्शनों का अधर लेके और यहां भारत की सरकार को अब आगे कैसे इस लेहर के साथ निपटना चाहिए तीस कैसे किया प्रभावित कैसे आर्थिक दृष्टी से किया प्रभावित वह इसे मुसिबत से कैसे निकला जाए भावी रननीती पर चरचा कीजिए मैं इंग्लिश में भी यहां रीड करूंगा आउ सेकेंड वेफ कोईट नाइटीन इंपेक्टेड इंडिया एंड वाट शुड बीड़ फ्यूचर स्टेजी तो डिल विथ इट एक्स्पें इन्योर ओन्वर्ड्स तो यह मुख्य परिक्सा के बहुत ही आज के समय का एक एक होट टॉपिक क्वेश्चन था जो की आपके सामने में रखा और जिसका जवाब यहां अमने उसकी चर्चा की सो अम लोग मिलेंगे अगले दिन अगले संसोदन के साथ अगले देख के साथ तब तक के लिए देखते रही है ग्रफ मॉंट यूपीसी झाल